नमस्कार अदाप सस्रिकाल दोस्तों, बिग बॉस सीजन 15 का ग्रैंट फिनाले एपिसोड खत्म हो चुका है ग्रैंट फिनाले एपिसोड के खत्म होने के बाद सामने आ चुका है विनर का चहरा और विनर के रूप में आपकी और हमारी फेवरेड तेजस्वी प्रकाश बिग बॉस सीजन 15 की ट्रोफी को लिफ्ट करी अब आपको बताना चाहते हैं दोस्तों, तेजस्वी प्रकाश को सबसे जादी खुशी होनी चाहिए लेकें तेजस्वी प्रकाश जो है वो नराज हैं, तेजस्वी प्रकाश अपनी जीस से बिलकुल भी खुश नहीं है करन कुंद्रा बने हैं सबसे बड़ी वज़ा, आखिर किस वज़े से करन की वज़े से तेजस्वी प्रकाश जो हैं जीत कर भी हार गई ये बात हम आपको पूरे विस्तार से बताएंगे दोस्तो आज के खास रिबोर्ट में लेकिन इससे पहले ज़ी आपने हमारी YouTube चानल Quick TV News को सबस्क्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले Quick TV News को आप सबस्क्राइब कर लें बल आइकन के घंटे को नहीं दबाया है तो बल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें चलिए आपको बताते हैं आज के खास रिबोर्ट में यही बात शुरू से ही तेजस्वी प्रकाश और करन कुंद्रा की जोडी को आप सभी दर्शकों ने पसंद किया दोनों के बीच में लडाई भी होती थी तो काफी क्यूट वाली होती थी बस कुछी समय के लिए इन दोनों के बीच में लडाई होती थी इसके बाद पैचप भी इतना ही जल्दी हो जाया करता था और साती साथ तेजरंग चाहे कितने भी मुश्किल समय इनके पास क्यों न आएं लेकिन दोनों ने एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ा और ऐसा ही फिनाले में भी हुआ जब करन कुंदरा की हार हुई तेजस्वी प्रकाश की जीत हुई जीत कर भी तेजस्वी प्रकाश की हुई है आर अपनी जीत की खुशी से जादा करन की हार का गम है तेजस्वी प्रकाश को करन की प्यार की वज़े से तेजस्वी तेजस्वी प्रकाश की जीत पड़ी फीकी आपको बताना चाहते हैं दोस्तों कि तेजस्वी प्रकाश ने इंटर्व्यू में बहुत सारी बातें बताई जैसे कि उन्होंने उनकी जर्नी के बारे में बताया और साथी साथ काफी इमोशनल हो गई इमोशनल होते वे काफी जादा घर को मिस करेंगी ये बातें उन्होंने कही और साथी साथ करन कुंद्रा की हार की वज़े से वो कहीं न कहीं थोड़ी बहुत परिशान दिखी और कहीं न कहीं उनकी जीत जो है इस मामले में फी की पड़ी रही और साथी साथ ये बड़ी बात जो है वो निकल कर सामने आ रही है सोचा हम आप सबी दर्षकों के सामने लेकर हाजिर हो और 377 आज की खासी पोर्ट में बस इतना ही तो इसी वज़से तेजस्टवी प्रकाश जो है अपनी जीत कर भी वो हार गई तेजस्टवी प्रकाश अपनी जीत से खुश नहीं है इसी कारण से और साती साथ करन कुंद्रा बने हैं इस तरह से सबसे बड़ी वजा हलाकि करन कुंद्रा जो है तेजस्वी प्रकाश को जम कर सपोर्ट कर रहे हैं तेजस्वी प्रकाश की जीत के बाद तेजस्वी प्रकाश के पास पुचाते हैं और उन्हें समझाते हैं और साथी साथ खुशी खुशी पल जो है वो बिता रहे होते हैं उस मुमेंट को एंजॉय कर रहे होते हैं क्यूंकि ये मुमेंट जो है दुबारा कभी नहीं आएगा और करन कुंदा ये बात को जो है वो जानते हैं इसके बाद तेजस के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लें और साती साथ अब आपको तेजस्वी और करन से जुड़ी सारी की सारी अपडेट जो हैं बाहर की दुनिया की सारी की सारी अपडेट जो हैं आपको बताते रहेंगे आज के खास रेपोर्ट में बस इतना ही